हेलो एवरीवन, ये बात तो हम सबको पता है कि कोई भी सिविल सूट है तो उसका प्रोसीजर हमें CPC की बुक्स में मिलेगा, लेकिन Limitation Act का कंटेंट CPC की बुक्स में साथ में क्यों दिया होता है? क्या आपने कभी इस पर सोचा है? वो इसलिए क्योंकि Limitation Act बताता है period of limitation of a civil suit, इसलिए हम इन दोनों एक्ट्स को साथ में पढ़ते हैं। अब ये तो हमें पता चल गया, अब चलिए जल्दी से इसकी बुक्स पर डिस्कशन कर लेते हैं। So hello everyone, my name is Pooja Pandey and I would like to welcome you all on behalf of ALEC. आज मैं फिर से आई हूँ हमारी Reference Book Series के साथ और जो सब्जेक्ट मैं टेकअप करने वाली हूँ वो है CPC along with Limitation Act. So let's get started. सबसे पहले बात करते हैं हमारी सबसे बेसिक बुक की, जो कि है सीके टकवानी जी की बुक। अगर आप कभी भी अपने कॉलेज गए होंगे या आपने अपने किसी भी सीनियर या टीचर से पूछा होगा कि CPC की कौन सी बुक पढ़नी है, तो उन्होंने डेफिनेटली आपको टकवानी ही बताई होगी, क्योंकि ये बुक सबसे बेसिक बुक है, बिगिनर्स के लिए है। बहुत ही अच्छी बुक है। इन्होंने कंसेप्ट को बहुत प्रॉपरली और बहुत लेमैन तरीके से समझाने की कोशिश की है। इसके फीचर्स क्या-क्या है, इजी टू अंडरस्टैंड है। इन्होंने सारे लेजिस्लेटिव डेवलपमेंट्स को इंक्लूड किया है, जो भी रूलिंग सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट ने दी है उसको, और साथ ही साथ जितने भी लेटेस्ट केसेस हैं उनको भी इन्होंने इंक्लूड करके अपनी बुक को अपडेटेड रखा है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को इन्होंने डिटेल में डिस्कस किया है और ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए भी बहुत अच्छी बुक है। तो अगर आप बिगिनर हैं या फिर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो this is a must go option. साथ ही साथ आपको इसमें लिमिटेशन के भी प्रोविजंस मिल जाएंगे, तो for that also you can refer this book. अब चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, जो कि है मुल्ला जी की बुक। ये थोड़ी सी लेवल्ड अप बुक है और बेसिकली ये कमेंट्री है CPC पे। तो अगर आपको इन डेप्थ स्टडी करनी है या आप इन डिटेल पढ़ना चाहते हैं CPC को, या फिर आप लिटिगेशन कर रहे हैं और आपको सिविल प्रोसीडिंग्स के बारे में डिटेल में जानना है, तो आप इस बुक को रेफर कर सकते हैं। इसकी क्वालिटीज क्या-क्या है, ये अपडेटेड है, डिटेल्ड है, एडवांस स्टडी के लिए मैंने आपको बताया ही। ग्रे एरियाज के केस में भी आप इसे रेफर कर सकते हैं। मान लीजिए आपने किसी और बुक से कंसेप्ट पढ़े और आपको वहां पर ठीक से समझ में नहीं आया, इन that case अगर आप स्टूडेंट भी हैं तो भी आप रेफर कर सकते हैं इसको। सिस्टमैटिक है बहुत ज्यादा, लेकिन कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल नहीं है। बट हाँ, अगर आप अकेडमिशियन हैं या रिसर्चर हैं तब आप इसे डेफिनेटली रेफर कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ, जो कि है सरकार की बुक। इस बुक की क्वालिटीज ये है कि ये भी कमेंट्री फॉर्म में है, ये भी कमेंट्री लिखते हैं CPC के ऊपर। इन्होंने ऑब्जेक्ट्स, प्रिंसिपल्स और मीनिंग ऑफ सेक्शन को बहुत डिटेल में डील किया है। साथ ही साथ एनालिसिस की है इन्होंने जजमेंट्स की, लीडिंग भी और लेटेस्ट भी। इसके साथ सेंट्रल और स्टेट अमेंडमेंट्स भी इन्होंने इंक्लूड किए हुए हैं।
और ये भी एडवोकेट्स, रिसर्चर्स और एकेडमिशियंस के लिए एक अच्छा ऑप्शन है, तो in case of requirement you can opt for this book. अब चलते हैं आगे अपने दूसरे ऑप्शन की तरफ। ये है Limitation Act की बुक। वैसे तो अभी तक मैंने आपको जितनी भी बुक्स बताई हैं Limitation Act उसमें आपको साथ में मिलेगा, और अगर आप Limitation Act सिर्फ बेयर एक्ट से भी पढ़ रहे हैं तो वो भी काफी हद तक सफिशियंट है। लेकिन अगर आप बुक फॉलो करना चाहते हैं, कंसेप्चुअल क्लैरिटी करना चाहते हैं और इन डिटेल पढ़ना चाहते हैं तो जेडी जैन की बुक एक अच्छा ऑप्शन है। इसके फीचर्स क्या है, ये बहुत ही ईजी है समझने के लिए, कंसेप्ट को क्लियर करती है, ल्यूसिड है, लेमैन है, इन डेप्थ अंडरस्टैंडिंग के लिए है, और कॉम्पिटिटिव एग्जाम अगर आप दे रहे हैं तो उसमें भी ये आपकी हेल्प करेगी। तो this is a must go option for Limitation Act. अब आगे चलते हैं, ये अदर बुक्स हैं, गाइड्स हैं। बेसिकली मैं हर वीडियो में बताती हूँ इनके बारे में। बेसिकली ये शॉर्ट नोट्स के लिए है, कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए नहीं है, या फिर अगर आप सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं तब भी आप इसे ऑप्ट कर सकते हैं। अब आगे चलते हैं, अब आते हैं मॉड्यूल्स पर। अगर आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट के साथ एसोसिएटेड और कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ का स्टडी मॉड्यूल रिफर कर सकते हैं। जैसे हम अपने स्टूडेंट्स को ये स्टडी मॉड्यूल प्रोवाइड करते हैं, एज इट इज पिक्चर में दिया है। इसे में आपको CPC और Limitation Act दोनों का कंटेंट मिलेगा। इसको पढ़ने के फायदे क्या है, ये काफी रिसर्च है और प्री से लेके इंटरव्यू तक आपको हर राउंड में हेल्प करेगा। तो ये था मेरा वीडियो CPC के ऊपर अलॉन्ग विद Limitation Act. अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और आप हमारे किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हमसे कनेक्ट कर सकते हैं। Thank you and all the best.